वास्तुशास्त्र के अनुसार किसी भी घर का जो मुख्य दरवाज़ा होता है, मेन गेट होता है, वो एक खास महत्व रखता है और मुख्य दरवाजे से ही घर में पॉजिटिव एनर्जी का प्रवेश भी होता है। इसलिए Vastu के आधार पर घर की बनावट तब तक अधूरी मानी जाती है जब तक कि आपका मुख्य दरवाज़ा सही ना हो, उचित दिशा में ना हो। तो परिवार की जो आर्थिक स्थिति है, परिवार की जो सुख है, जो खुशहाली है, बहुत हद तक घर का मुख्य दरवाजे पर आधारित होता है। तो आज घर का मुख्य दरवाज़ा कैसे आपकी किस्मत खोल सकता है ये तो हम जानेंगे ही, और ये भी जानेंगे कि मुख्य दरवाजे पर अगर कोई मूर्ति लगाते हैं, खासकर गणेश जी की, तो कैसे लगाएँ और क्या गलती करने से आपको बचना है। देखिए, Vastu कहता है कि घर का मुख्य दरवाज़ा जमीन से रगड़ खाकर खुलना अच्छा नहीं माना जाता। इससे आपके जीवन की जो आर्थिक स्थिति है ना, वो कम होती है, संघर्ष बढ़ाता है, धन कमाने के लिए परिश्रम ज़्यादा करवाएगा। इसीलिए कोशिश करें कि ज़मीन से रगड़ कर ना खुले। घर का जो main door होता है ना, अंदर की तरफ खुलना चाहिए। कभी भी main door बाहर की तरफ खुलना अच्छा नहीं माना जाता। इसलिए ये आपको प्रयास करना होगा कि जब दरवाज़ा खोलें तो अंदर की तरफ खोलें, ये शुभ होता है, पॉजिटिव एनर्जी का आगमन होता है और घर की आर्थिक स्थिति भी अच्छी रहती है। अगर बाहर की तरफ दरवाज़ा खुले तो धन खर्च बढ़ता है। जब आप दरवाज़ा को खोलते हैं, बंद करते हैं तो चर-चर सी आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आनी चाहिए, क्योंकि यदि खोलने और बंद करने में दरवाज़ा आवाज़ करे तो ये अशुभ माना जाता है, घर में निगेटिविटी बढ़ जाती है। तो इसलिए तुरंत आप ठीक करवाइए, तेल वगैरह डाल के ठीक कीजिए उसको। और घर का जो मुख्य दरवाज़ा है उसके ठीक सामने खंभा, पाया, पिलर वगैरह नहीं होना चाहिए और किसी पेड़ की छाया, किसी बिल्डिंग की छाया भी नहीं पड़ना चाहिए, ऐसी व्यवस्था करें। नहीं तो जीवन में जो निर्धनता है वो बढ़ेगी, लक्ष्मी तो वापस लौट ही जाएगी। और अगर दरवाजे पर किसी भी तरह का छाया पड़ रहा है तो ऐसे में आप दरवाजे के दोनों तरफ स्वस्तिक बनाइए। आप हल्दी, केसर या सिंदूर से बना सकते हैं या फिर ओम का चिन्ह बनाइए। दरवाजे के ठीक पास, बाहर या अंदर कहीं भी डस्टबिन रखना, कबाड़ रखना, गंदगी रखना, ये कहीं ना कहीं आपके घर परिवार में उन्नति के रास्ते को बंद करता है, अवरोध करता है, धन का नुकसान करवाता है। और मुख्य दरवाजे के आसपास कांच का टूटा हुआ या चटका हुआ सामान भी ना रखें। वैसे घर के मेन गेट पर ऐसी वस्तु रखिए जो पारिवारिक रिश्तों को बढ़ाए, प्रेम बढ़ाए। दरवाजे के बाहर से गणेश जी की तस्वीर भूल कर भी ना लगाएं। कई बार क्या होता है, घर के दरवाजे के बाहर से तस्वीर लगा देते हैं, गणेश जी की पीठ अंदर की तरफ होती है और गणेश जी के पीठ में दरिद्रता है तो कहीं ना कहीं घर में दरिद्रता रहेगी तो लक्ष्मी तो आएगी नहीं। तो घर में जब भी आप गणेश जी की तस्वीर लगाना चाहते हैं, मुख्य दरवाजे के ऊपर अंदर की तरफ से लगाएं और गणेश जी की तस्वीर के ऊपर ठीक तीन मोर पंख लगा दें। धन्यवाद।